Corporate Radar में अब बात करते हैं उन्नीस सौ छियासी में शुरू हुई Nucleus Software की। अड़तीस सौ करोड़ रुपए के मार्केट कैप वाली Nucleus Software ग्लोबल फाइनेंशियल कंपनियों के लिए लेंडिंग और ट्रांजैक्शन बैंकिंग प्रोडक्ट्स बनाती है। नतीजों पर फोकस करें तो आय में सात परसेंट की गिरावट दिखी है, मुनाफा बयालीस परसेंट घट के तीस करोड़ दर्ज हुआ है और मार्जिन पर हमने अच्छा खासा प्रेशर बनता हुआ देखा है। तो इतना प्रेशर नतीजों में कहाँ से आ रहा है, इस पर हम मैनेजमेंट से बात करेंगे। मौजूदा डिमांड ट्रेंड कैसी है, आगे विस्तार योजनाएं, ग्रोथ आउटलुक इस पूरे स्पेस और कंपनी का कैसा दिख रहा है, इन सब पर हम विस्तार से बात करेंगे। जोड़ते हैं कंपनी के को-फाउंडर और MD विष्णु आर दुसाद जी को। Mister Dusad sir, good afternoon, बहुत स्वागत है Zee Business पे। सर, आपके नंबर्स पर ही फोकस करेंगे। हम देख रहे हैं इस क्वार्टर काफी कमजोर नंबर्स दिखे हैं, आपका एबिट मार्जिन है इसमें शार्प गिरावट दिखी है। If I am not wrong, ये पिछले सात क्वार्टर में सबसे कमजोर है। क्यों इतना प्रेशर आया सर इस बार के नतीजों में?
दो कारणों की वजह से मैं बोलूँगा। एक तो हमारी टॉप लाइन इस बार ग्रो नहीं की है, इनफैक्ट नीचे आई है टॉप लाइन। और दूसरा, हमारा जो फोकस रहता है वो हमारी, हम लॉन्ग टर्म प्लेयर्स हैं, इसलिए हमारे हमारी जो टीम्स हैं उनको अच्छा कॉम्पेंसेशन देने पर हमारा फोकस रहता है। तो मार्केट डाउन होने के बावजूद हमने कोशिश की है कि हम अच्छे से अच्छा कॉम्पेंसेशन इंक्रीज करें, जो जिसकी वजह से ये हमारे एक्सपेंसेस बढ़े हैं और इन दोनों का कॉम्बिनेशन है जिसकी वजह से ये मार्जिन्स नीचे आए हैं, छब्बीस परसेंट से तेरह परसेंट।
ओके, तो सर अगर आप बता सके कि अब कंपनी की स्ट्रैटेजी क्या होगी कि वापस से आपके जो मार्जिन है बीस परसेंट वाले मार्क पर आए, उस लेवल पर आए, तो आने वाले क्वार्टर्स में अब आप इसे रैंप अप करने के लिए क्या रणनीति उठाएँगे सर?
रणनीति सिर्फ बड़ी आसान है। हम हमको अपना फोकस करना है, अपनी वैल्यू दिखाते रहना है हमारे एग्जिस्टिंग और प्रोस्पेक्टिव कस्टमर्स को, जिसकी वजह से हमारी टॉप लाइन ऊपर जाएगी और फिर हम उम्मीद करते हैं कि मार्जिन भी उस वजह से मार्जिन भी बीस परसेंट से ऊपर के लेवल पर पहुंचेगी।
ओके, कब तक आप ये देख रहे हैं सर इस आने वाले एक दो क्वार्टर्स में, इस फाइनेंशियल ईयर के अंत तक will Nucleus Software be back to the margins of twenty percent and plus, या अभी और समय लगेगा?
हाँ, we would, we would not be able to, हम ये बता नहीं पाएँगे क्योंकि एज अ पॉलिसी हम, हम लोग गाइडेंस नहीं देते हैं, तो ये वाली चीज नहीं बता पाएँगे, लेकिन ये जरूर बता सकते हैं कि हमारा इन्वेस्टमेंट आर एंड डी में बहुत सस्टेन्ड तरीके से चल रहा है।
ओके,
हम जो, जो लेटेस्ट टेक्नोलॉजीज आ रही हैं, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस वगैरह, उसमें बहुत शार्प तरीके से हम काम कर रहे हैं और उसकी वजह से हमें पूरी उम्मीद है कि हमारे ग्राहकों को हम अच्छा, अच्छी अच्छे सॉल्यूशंस दे पाएंगे और उसके बेसिस पर वो अपना बिजनेस बहुत अच्छी तरीके से कर पाएंगे।
हम्म, ओके, हम्म। ओके।
आज गवर्नर साहब ने, आरबीआई के गवर्नर साहब ने यूएलआई को लॉन्च किया है जीएफएफ में, ग्लोबल फिनटेक फेस्टिवल में, और इसकी वजह से भी बहुत जैसे पेमेंट्स की में एकदम हम हमारा हमारे देश ने इतनी तरक्की की है, उसी तरह से लेंडिंग में भी तरक्की होने वाली है।
हम्म।
हमारे यहाँ 10 करोड़ माइक्रो और स्मॉल और मीडियम एंटरप्राइजेस हैं और आज की आज का अगर स्थिति देखें तो उनमें से कई लोगों को बहुत ऊंचे दर पर लोन लेना पड़ता है। किसी कुछ लोगों को तो 360 प्रतिशत के दर पर भी इंटरेस्ट देना पड़ता है। तो यूपीआई के की वजह से ये अब यूपीआई और आज जो अनाउंस हुआ है यूएलआई, इसकी वजह से अब ये दर कम होगा और उसी से हमारी इकोनॉमी को आगे बढ़ने में मदद होगी। तो इसके लिए हमारी कंपनी पूरा फोकस कर रही है कि किस तरह से के हम मॉडल्स बनाएं जिसकी वजह से बड़े बैंक्स छोटे प्लेयर्स को लोन दे पाएंगे। पिछले 30-35 सालों में हमारा रोल ये रहा है कि हमने जो जो रिटेल लेंडिंग में बहुत मुश्किल होता था, महीनों लगते थे किसी को लोन लेने में, वो अब महीनों से हफ्तों, हफ्तों से दिन और दिन से घंटे और सेकंड्स में अब पहुंच गए हैं। उसी तरह से आज लोन एक लाख रुपए का मिलता है रिलेटिवली आसानी से, तो वो पांच हजार रुपए का लोन, हजार रुपए का लोन कैसे बैंकिंग इंडस्ट्री दे पाएगी, उस पे हमारा फोकस है और वहीं पर हमारी आर एन डी चल रही है।
आपने जिक्र किया कि आपको उम्मीद है कि कुछ अच्छे ऑर्डर्स मिलेंगे। सर, अभी आपकी ऑर्डर बुक पाइपलाइन करंटली उस पे उसका क्या स्टेटस है सर?
हमारी कोई 840 करोड़ के लगभग है हमारी करंट ऑर्डर बुक।
सर में ये जो लास्ट क्वार्टर है इसमें कोई नए ऑर्डर्स आपको मिले हैं या कोई ऐसे डील्स हैं जिस पर अभी बात चल रही है?
जी हाँ, नए ऑर्डर्स भी मिले हैं और नई डील्स से भी बातचीत, नई डील्स के बारे में भी बातचीत चल रही है। हमारी ऑस्ट्रेलिया में बात बातें हो रही हैं, साउथ ईस्ट एशिया में और मिडल ईस्ट और यूएस में भी बातें हो रही हैं हमारी।
दुसाद सर, आपने अपनी ऑर्डर पाइपलाइन के बारे में मेंशन किया, इसमें मैं जानना चाह रही थी कि जेन एआई आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस बेस्ड ऑर्डर्स का प्रोपोर्शनेट कितना है सर? जितना आपने कहा 840 करोड़ के आसपास का है, उसमें जेन एआई का कितना हिस्सा है सर?
देखिए, जेन एआई और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस अभी शुरुआत हुई है हमारी आ, आ, मतलब हमारे प्रोडक्ट में उस आ, उन कैपेबिलिटीज को लीवरेज करने की और अभी हम ट्रायल बेसिस पर हमारे ग्राहकों को दे रहे हैं और वो ट्राई कर रहे हैं। उसके बाद इसका हम बता पाएँगे आपको, थोड़े समय बाद बता पाएँगे कि कितना एआई की बेसिस पर हमारा रेवेन्यू आ रहा
बट अदरवाइज जिस तरह के प्रोडक्ट्स अभी तक आपने डिलीवर किए हैं, क्लाइंट्स की तरफ से कैसा रिस्पॉन्स है इस पर्टिकुलर प्रोडक्ट को या इस एरिया को लेकर उन, उनकी क्या मंशा है, क्या सेंस किया आपने?
है। बहुत बहुत बढ़िया रिस्पांस है इन इन चीज़ों के बारे में, क्योंकि क्या है कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के बेसिस पर और जेन एआई के बेसिस पर दोनों ही चीजें बहुत आसानी से हो सकती हैं। एक तो हाइपर पर्सनलाइजेशन जिसको बोलते हैं कि किसी किसी भी व्यक्ति को जो लोन चाहिए वो उसके हिसाब से हम उनकी उनकी ग्राहक की डिफरेंट चीजों को देखते हुए, सिचुएशन को देखते हुए हम लोन ऑफर हो सकता है। तो उसकी वजह से बहुत ज्यादा इंटरेस्ट आ रहा है। और दूसरा, जैसे कि आज मिस्टर शक्तिकांत दास ने बताया कि जो जो अन वो वाली मार्केट है, जो जो अनटैप्ड मार्केट है अभी छोटे लोन्स की, उसके उसमें भी कॉस्ट ऑफ लेंडिंग इस समय बहुत ज्यादा है जब भी हम मैन्युअली करते हैं।
करेक्ट।
तो
हम्म
AI based technology based lending जब होनी शुरू हो जाएगी तो एक बड़ी मार्केट खुलेगी सभी बैंकों के लिए।
हम्म
अभी जैसे एसबीआई का भी अगर हम देखें तो बाईस हजार ब्रांचेस हैं, कहने को तो बहुत बड़ा नंबर है, लेकिन हमारी जितनी आबादी है उसके हिसाब से वो सभी ब्रांचेस मिलाकर भी बहुत छोटा नंबर हो जाता है।
जी। करेक्ट।
पब्लिक सेक्टर बैंक और प्राइवेट सेक्टर बैंक की सारी ब्रांचेस मिलाकर भी वो नंबर छोटा हो जाता है जितनी बड़ी हमारी आबादी है।
जी। हम्म
तो इसलिए ये ये टेक्नोलॉजी बेस्ड लेंडिंग हमको जैसे टेक्नोलॉजी बेस्ड पेमेंट्स हमने शुरू किए थे सात आठ साल पहले इकोनॉमी में, उसी तरह से टेक्नोलॉजी बेस्ड लेंडिंग जब शुरू हो जाएगी तो बहुत फायदा होगा बैंकिंग इंडस्ट्री को भी और बोरोवर्स।
सर हम्म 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 जी। बिल्कुल बिल्कुल। अच्छा सर, अगर आप बता सकें यूएस में जिस तरह की स्थिति बनी हुई है, रेट कट्स की बातें चल रही हैं, लेकिन इकोनॉमी को लेकर कभी रिसेशन की बात आती है, कभी थोड़ा असमंजस है, तो सिंस आपने कहा कि यूरोप में आपके क्लाइंट्स हैं और दूसरे अंतर्राष्ट्रीय जोग्राफीज में भी आपके क्लाइंट्स हैं, क्या सेंस मिल रहा है सर अभी इंटरनेशनल मार्केट को, वेस्टर्न वर्ल्ड को लेकर बिजनेस के लिहाज से?
देखिए, दोनों ही तरह की चीजें हैं वहाँ पर। नौकरियाँ तो कम हो ही रही हैं, बड़ी-बड़ी कंपनियों में नौकरियाँ कम हो रही हैं और, और वैसे नई हायरिंग वहाँ पर बिल्कुल कम है इस समय। तो वो, वो वाला चैलेंज तो है ही। मतलब वही है कि अभी पिछले फ्राइडे को जब वो अनाउंस हुआ कि रेट कट्स होने वाले हैं, तब तो मार्केट थोड़ी सी जंप करने वाली है या जंप कर रही है, लेकिन अदरवाइज तो थोड़ा सा प्रॉब्लम चल ही रही थी। तो ये, ये दोनों ही चीजें रहेंगी अभी कुछ समय के लिए। हम ये नहीं कह सकते कि रिसेशन में ही जा रहे हैं या ये भी नहीं कह सकते कि इकोनॉमी बहुत तेजी से, वेस्टर्न इकोनॉमीज बहुत तेजी से ग्रो कर रही हैं। दोनों ही के बीच में समय रहे, ऐसा हम, हमें लगता है।
कंसर्न ओके ओके कंसर्न बना हुआ है अभी भी। ओके, थैंक यू दुसाद सर हमारे साथ जुड़ने के लिए और अपनी कंपनी के आगे के प्लान्स और कैसा पर्सपेक्टिव है uh, इस इंडस्ट्री को लेकर अंतर्राष्ट्रीय और घरेलू बाजार में, ये रखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
जी।